हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज और आप देख रहे हैं technology stuff यूट्यूब चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम Snapdragon 690G और Snapdragon 730G का कंपैरिजन करने वाले हैं। दोनों ही प्रोसेसर Snapdragon की तरफ से आने वाले मिड रेंज प्रोसेसर है। Snapdragon 690G एक 5G processor है, जबकि Snapdragon 730G एक 4G processor है। हम इन दोनों प्रोसेसरों का कंपेरिजन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी इंडिया में 5G आने में कम से कम दो बरस का समय लगेगा। तो सबसे पहले बात करें लॉन्च डेट की, तो Snapdragon 730G लॉन्च हुआ था अप्रैल 2019 में, जबकि Snapdragon 690G लॉन्च हुआ था जून 2020 में। बात करते हैं फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी की, तो दोनों ही प्रोसेसर 8 nm fabrication technology पर बेस्ड है, जिससे दोनों ही प्रोसेसर पावर इफिशियंट है। बात करें सीपीयू आर्किटेक्चर की, तो दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टा कोर है, साथ ही दोनों ही प्रोसेसर 64 बिट आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। बात करें सीपीयू परफॉर्मेंस की, तो दोनों ही processor big plus little architecture के साथ आते हैं, जिसमें दो परफॉर्मेंस कोर और सिक्स पावर इफिशियंट स्कोर है। Snapdragon 730G Kryo 470 cores के साथ आता है, जबकि Snapdragon 690G Kryo 560 core के साथ आता है। बात करें पावर इफिशियंट स्कोर की, तो दोनों ही processor ARM Cortex A55 cores के साथ आते हैं, जिसमें Snapdragon 730G में 1.8 गीगाहर्ट्ज पर, जबकि Snapdragon 690G में 1.7 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है। बात करें परफॉर्मेंस स्कोर की, तो Snapdragon 730G आता है ARM Cortex A76 के साथ, जो क्लॉक्ड है 2.2 गीगाहर्ट्ज पर, जबकि Snapdragon 690G आता है लेटेस्ट ARM Cortex A77 के साथ, जो कि क्लॉक्ड है 2 गीगाहर्ट्ज पर। तो यहाँ सीपीयू परफॉर्मेंस में Snapdragon 690G सुपीरियर है Snapdragon 730G से, क्योंकि ये क्रायो 560 कोर के साथ आता है और साथ ही इसमें ARM Cortex A77 cores का यूज हुआ है। तो बात करें जीपीयू परफॉर्मेंस की, तो Snapdragon 690G आता है Adreno 619L GPU के साथ, जबकि Snapdragon 730G आता है Adreno 618 GPU के साथ। तो दोनों ही processor select Snapdragon elite gaming feature के साथ आते हैं और साथ ही दोनों ही processor true HDR10 gaming को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ जीपीयू परफॉर्मेंस में Snapdragon 690G बेहतर है Snapdragon 730G से, क्योंकि इसमें Adreno 619L GPU लगा है। तो बात करें एआई की, तो Snapdragon 690G आता है हेक्सागन 692 डीएसपी के साथ, जो कि एक fifth generation Qualcomm AI engine है, जबकि Snapdragon 730G आता है हेक्सागन 688 डीएसपी के साथ, जो कि fourth generation Qualcomm AI engine है। तो यहाँ एआई और गेमिंग परफॉर्मेंस में Snapdragon 690G बेहतर है Snapdragon 730G से। तो बात करें रैम सपोर्ट की, तो दोनों ही प्रोसेसर 1866 मेगाहर्ट्ज तक की LPDDR4X RAM को सपोर्ट करते हैं और साथ ही दोनों ही प्रोसेसर मैक्सिमम एट जीबी तक की रैम को सपोर्ट करते हैं। बात करते हैं स्टोरेज सपोर्ट की, तो दोनों ही प्रोसेसर eMMC 5.1, UFS 2.1 और UFS 3 को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ रैम एवं स्टोरेज सपोर्ट में दोनों ही प्रोसेसर एक समान है। तो बात करें डिस्प्ले सपोर्ट की, तो Snapdragon 730G quad HD plus display support करता है, जबकि Snapdragon 690G full HD plus तक की डिस्प्ले को सपोर्ट करता है। दोनों ही प्रोसेसर HDR10 और 120 हर्ट्ज तक की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ डिस्प्ले सपोर्ट में Snapdragon 730G बेहतर है Snapdragon 690G से।
बात करें कैमरे सपोर्ट की तो Snapdragon 730G आता है स्पेक्ट्रा 350 ISP के साथ, जबकि Snapdragon 690G आता है स्पेक्ट्रा 355L ISP के साथ। तो बात करें सिंगल कैमरे सपोर्ट की तो दोनों ही प्रोसेसर 192 मेगापिक्सल तक की इमेज कैप्चर करने में सक्षम है। अगर बात करें डुअल कैमरे की तो Snapdragon 730G 22 plus 22 megapixel तक के कैमरे को सपोर्ट करता है, जबकि Snapdragon 690G 32 plus 16 megapixel के कैमरे को सपोर्ट करता है। बात करें वीडियो कैप्चर रिजोल्यूशन की तो दोनों ही processor 4K HDR at 30 FPS record करने में सक्षम है। साथ ही दोनों ही प्रोसेसर स्लो मोशन को रिकॉर्ड करने में भी सक्षम है। बात करें कनेक्टिविटी की तो Snapdragon 690G X51 5G modem के साथ आता है, जिसकी मैक्सिमम डाउनलोड स्पीड 5G में 2.5 Gbps जबकि 4G में 1.2 Gbps है और अपलिंक स्पीड 5G में 900 Mbps जबकि 4G में 210 Mbps है, जबकि Snapdragon 730G X15 LTE modem के साथ आता है, जिसकी मैक्सिमम डाउनलोड स्पीड 800 Mbps जबकि मैक्सिमम अपलोड स्पीड 150 Mbps है। बात करें अन्य फ़ंक्शंस की तो दोनों ही प्रोसेसर ड्यूअल वोल्टी वो वाईफाई, ब्लूटूथ 5.1, वाईफाई 6 और Qualcomm क्विक चार्ज 4 प्लस को सपोर्ट करते हैं। बात करें जीपीएस की तो Snapdragon 690G NavIC GPS को सपोर्ट करता है, जबकि Snapdragon 730G नेविक को सपोर्ट नहीं करता, जो कि एक देसी जीपीएस है। तो बात करें बेंचमार्क स्कोर की तो एंतुतु बेंचमार्क पर Snapdragon 690G three lakh twenty thousand का स्कोर अचीव करता है, जबकि Snapdragon 730G two lakh eighty five thousand का स्कोर ही अचीव करता है। बात करें गीकबेंच स्कोर की तो सिंगल कोर में Snapdragon 690G 626 जबकि मल्टी कोर में 800 का स्कोर अचीव करता है, जबकि Snapdragon 730G single core में 550 जबकि मल्टी कोर में 1700 का स्कोर अचीव करता है। तो यहाँ बेंचमार्क स्कोर में भी Snapdragon 690G बेहतर है Snapdragon 730G से। अब बात करें कंक्लूजन की तो डिस्प्ले सपोर्ट को छोड़कर Snapdragon 690G सभी एस्पेक्ट में बेहतर है Snapdragon 730G से। तो ये तो था कंपैरिजन Snapdragon 690G processor का Snapdragon 730G processor के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए धन्यवाद।